नवसकार दुसर तो इंडिया में कई सारे ऐसे स्मार्टफोन लॉंच हो रहा है जिसमें से IQ new एक है और भी कई सारे फोन है जिसे की Bevo T1 Pro हो गया या फिर Bevo का जो T1 4G स्मार्टफोन है उसमें भी आपको जाने को मिलता है टू इयर का वारेंटी तो या आप जो टू इयर का काम करता है और इसके पीछे क्या है सचाई आज किसी विडियो को बात करेंगे तो आप वीडियो को लाइकर के चैनल को सब्सक्राइब भीजिए और वीडियो को बिना एसकिप के हुए पूरे एंड़की तभी आपको इस समझ में आने बला है चले वीडियो को सर करता हूं दोस्तों परतमान समय में जितने भी फोन लॉंच हो रहे हैं उसमें आपको मेंशन किया हुआ मिलता होगा टू इयर वारेंटी तो यहाप जो टू इयर का वारेंटी होता है वो एक्चुल में किस तरह के से वर्क करेगा इसके बारे में मैंने आईको के घेर से भी पूछा तो वहां से जो मुझे जनकारी मिला है उसी के अधरव में बताने वाला हूँ कि आप जो टू इयर का वारेंटी होता है वह एक्चुल में कैसे वर्क करने वाल है और क्या है इसके पीछे का सच्चाई देखिए आप यहाँ पर देख पार होगे हाली में चलन्च हुआ है न फोन का विल हो या फिर आप जो एक्टिवेट करते हो फोन के अंदरत फोन के वारेंटी काड तो वहां पर आपको मिलता है वन येर का ही वारेंटी जबकि कमपनी ए स्मार्पन को सेल कर रही है टू इयर वारेंटी के नाम से तो एक्चुली में यहाँ पर होता ही है कि ताकि आप इस phone को purchase कर पाएं और यहाँ पर जो two year warranty का facility होता है वो कुछ ही phone के लिए होता है जैसे कि phone launch हुआ है और first sale की जनरत अगर आप buy करते हो तो ही आपको मिलता है two year warranty का facility जैसे कि आप यहाँ अब देख पर होगे new sector smartphone है इस पर भी mention किया हुए कि आपको मिलेगा two year का warranty जब मैंने इसके बारे में पूचा तो पता यह चला यहाँ जो two year warranty का facility है यह आपको मिलने वाला है तब जब आप 15 जुन से पहले इस phone को buy कियोंगे तो अन्यत आपको नहीं मिलने वाला है अब मिला या फिर नहीं मिला यह चीज आपको पता कैसे जलेगा तो इसके लिए option आता है IQ या फिर बीफो के phone के नरत जो कि होता है setting के नरत वहाँ पे जाने के बाद आपको दिखता है E warranty card जिसको आप manual तरिके से activate कर सकते हो और जब आप जाओगे IQ के service center पर तो आप जो है phone के setting बाले option को ही दिखा कर service वहाँ से ले सकते हो तो जब आप new success smartphone के नरत E warranty card को activate कीजेगा तो activate होगा only one year का जबकि company mention कर यह two year का तो यहाँ आप जो second year का warranty है या पर जो extended warranty है वह किस तरगे से work करता है तो इसके बारे में बताये गया यहाँ जो phone का sitting है और इसमें जो दिखाया गया है one year का warranty यही actual में आपको मिलता है और जब one year का warranty in हो जाएगा उसके बाद अगर आप जाते हो care पे तो आपको check किया जाएगा कि आपने इस phone को कब बाई किया था अगर आपने two year warranty वाले phone को launch offer की अंदरत बाई किया होंगे तो आपको one year का और भी facility दिया जागा service center की अंदरत अन्य था नहीं दिया जागा तो मुझे यहाँ पर लग रहा है कि two year का warranty तो सही है लेकिन one year के बाद जब आप जाओगे care पे तो आपको उतने अच्छतर के से response भी नहीं लिया जागा विगवाज बरतमान समय में इतने सारे smartphone launch हो रहे है कि company old phone को तो ध्यान में रखी नहीं पाती है तो ऐसे condition हो मुझे लग रहा कि यहाँ जो two year warranty का facility है यह एक्टरा से scam हो सकता है हलाकि यहाँ जो two year का warranty है यहाँ आपको बहुँ सारे company के द्वारा provide किया जाता है जिसमें से Redmi भी सामिल है Bevo भी सामिल है और यहाँ पर IQ भी सामिल है तो यहाँ जो two year का warranty showcase किया गया है यहाँ आपको नहीं मिलने वाल है आपको one year का ही warranty showcase होगा अगर आप activate की जाएगा अपने phone के नद यह warranty card को तो और one year का ही आपको actual में warranty मिलने वाल है उसके बाद आपको कुछ भी देन को नहीं मिलेगा विकोज पोको भी अपने smartphone को two year warranty करके mention करती है लेकिन actual में पोको का अपना service center भी नहीं है तो आप समझ सकते हो कि आप जो two year warranty का जो game है वो किस तरह के से play हो रहा है तो आप जो है इन सब चीजों के पीछे नहीं परिएगा और अगर आप कोसिस करते होगा कि आपको मिलेगा two year का warranty तो आप IQ care में पका complaint किजेगा विकोज आपके phone में one year का ही warranty सोके सोने वाल है तो यहाँ जो two year का warranty है इसको लेकर कई साथ लोग को problem था तो मैंने आपको यह बता दिया और मैंने आपको यह पर जो भी बता है वह official दनकारी है कि company जो यहाँ पर mention कि है two year का warranty आपके document पे mention नहीं किया हो मिलेगा तो बस आज के शुरू में हैं बताना था उम्मीद करता हुआ है इसके बाब जो आपको problem है तो आपको